आज के इस video में हम लोग ये website बनाएंगे और इस काम को हम लोग पाँच मिनट के अंदर अंदर करेंगे। अब आप लोग कहोगे भले पाँच मिनट में website कैसे बन सकती है, क्या ये सच है, क्या मैं बना पाऊंगा? अब देखो मैं तो बना ही लूंगा, मैं चाहता हूं कि आप बना पाओ और यही मेरी गारंटी है इस video के साथ कि इस video को पूरा देखने के बाद मैं नहीं आप बना पाओगे पाँच मिनट में website. जब कोई इंसान मेरे पास आके मुझसे बड़े बड़े दावे करता है कि मैं 150 किलो उठा लूंगा या फिर मैं 500 किलो उठा लूंगा या मैं ऐसा कर दूंगा वैसा कर दूंगा, तो मैं कहता हूँ यार आप तो एक्सपर्ट हो, आप तो कर ही लोगे, मैं कर पाऊंगा या नहीं कर पाऊंगा? इस video में मैं आपसे कह रहा हूं कि आप बना पाओगे पांच मिनट के अंदर अंदर। पांच का पांच मिनट एक सेकंड नहीं लगेगा, पांच मिनट के अंदर ही बन जाएगी पूरी website. एक्चुअली रिसेंटली मेरे पास एक ऐसी रिक्वायरमेंट आई जिसमें कि मुझे एक website बनानी थी और बहुत जल्दी डिलीवर करनी थी, और ऑन टॉप ऑफ that मेरे पास और भी काम थे जो कि मैं कर रहा था ऑलरेडी, और किसी ने मुझे बोला कि यार बना दो, तो मुझे बनानी पड़ी। मैं आप लोगों को बताऊंगा पूरी स्टोरी अभी। और उसके बाद हम लोग एक ऐसी website बनाएंगे जो कि फोन, टैबलेट, आपका कंप्यूटर, कोई चौड़ी स्क्रीन, हर तरह की स्क्रीन में, यानी कि रिस्पॉन्सिव website बनेगी एकदम, और धमाकेदार यूआई बनेगा। और सिर्फ एक website नहीं बनेगी, उसको आप कस्टमाइज करना अपनी नीड्स के हिसाब से। अगर आप लोगों को बटन ऊपर चाहिए या हेडर ऊपर चाहिए, कुछ नीचे कुछ साइड में चाहिए, तो उसके हिसाब से आप कस्टमाइज आराम से कर पाओगे उस website को। एक वर्जन मैं बना के दिखाऊंगा आप video में, मैं स्टेप बाय स्टेप चीजें आप लोगों को समझाऊंगा, तो शायद पांच मिनट से थोड़ा सा ज्यादा लग जाए अगर मैं बनाऊं website तो। लेकिन गारंटी ये है कि जब video खत्म हो जाएगा, जब video देख लोगे पूरा आप, तो आप बनाओगे पांच मिनट के अंदर अंदर वेबसाइट्स। इस video को स्टार्ट करने से पहले मैं चाहता हूं कि आप लोग मुझे एक लाइक दें, और अगर आप लोग लाइक करके मुझे कमेंट में बताओगे ये video कैसा है, हेल्पफुल है कि नहीं है, तो मैं इस तरह की और टेक्निक आप लोगों के लिए लेके आऊंगा। फिलहाल इस निंजा टेक्निक को स्टार्ट करते हैं, चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन के अंदर और कोडिंग चालू करते हैं।
ऑलराइट गाइस, तो मैं अपने कंप्यूटर के अंदर यहाँ पर आ चुका हूँ और यहाँ पर मैं आप लोगों को पहले ये बताना चाहता हूँ कि ये सब स्टार्ट कैसे हुआ, मैंने क्यों बनाई पाँच मिनट के अंदर website. और एक्चुअली हुआ क्या कि मेरे पास एक कॉल आया मेरे बहुत अच्छे दोस्त का, जिसने बोला कि उसका एक कज़िन है जिसको एक website चाहिए और उसको आज शाम तक website चाहिए। और ये जनाब मुझे दोपहर में कॉल कर रहे थे और उनको शाम तक website चाहिए विद डिप्लॉयमेंट। मैंने बोला कि it is possible but I can't do it क्योंकि मेरे पास और भी काम है। तो उसने बोला कि ये बहुत ज़्यादा अर्जेंट है क्योंकि उनका एक स्टोर है और उनको एक website बना के अपने स्टोर का प्रचार करवाना है, और उसके बाद अगर उनको नहीं मिली ये website तो आज शाम को तो उनको बहुत सारा नुकसान हो जाएगा क्योंकि उनको बहुत सारे प्रोडक्ट्स बेचने हैं। और क्योंकि वो मेरा बहुत अच्छा दोस्त था और फिर जो उसका कज़न था वो he was also ready to pay, उसने कहा कि यार जो बोलोगे पे करूँगा। तो मैंने कहा चलो ठीक है, थोड़ा टाइम मैं निकाल के करता हूँ इस चीज़ को। और मैंने उसके बाद जो अपने दिमाग से निकाला आइडिया, और in fact it was a part of my experience, मुझे एक्सपीरियंस था इस सब काम को करने का, तो मैंने कैसे बनाई इतने कम टाइम में website, ये आप लोगों को आज बताऊंगा। तो मैंने सबसे पहले बूटस्ट्रैप यूज़ नहीं किया, मैंने TailwindCSS यूज़ की। तो मैं TailwindCSS में आपको लेके जाता हूँ। आप लोग कहोगे यार ये क्या नई चीज़ बता रहे हो, नई चीज़ है होगी आपके लिए, लेकिन इतना आसान है ना ये।
बहुत आसान है, कॉपी पेस्ट है, सिंपल सिंपल कॉपी पेस्ट। अगर आपको कुछ भी नहीं आता तो फॉलो कर लो बस जो मैं बता रहा हूँ, जैसे जैसे कर रहा हूँ, और देखना आप भी बना दोगे। हो सकता है पाँच के तीन मिनट में ही बना लो website अब। और मैं यहाँ पर फालतू बात नहीं कर रहा हूँ, आप घड़ी में देखकर टाइमर लगा लेना अगर चाहो तो। पाँच के तीन मिनट में बनेगी website, मैं आप लोगों को बताता हूँ गारंटी के साथ। तो चलो स्टार्ट करते हैं कैसे बनाना है website को। तो मैं सबसे पहले यहाँ पर TailwindCSS dot com में आ गया हूँ। चाहो तो गूगल पे लिख लो डाल के, नहीं तो TailwindCSS dot com पे डायरेक्टली आ जाओ। और उसके बाद क्या करो, यहाँ गेट स्टार्टेड पे क्लिक कर दो। अब यहाँ पर जैसे ही गेट स्टार्टेड पे आप लोग क्लिक करोगे, बहुत सारी चीज़ें आप लोगों को बताएगा ये कैसे इंस्टॉल करना है। मैं कहूँगा सीधे नीचे आ जाओ और यहाँ पर using Tailwind via C D N इसको यूज़ करो। अब आप लोग कहोगे कि यार यहाँ पर ये कटा हुआ आ रहा है, काफ़ी चीज़ें आप नहीं कर सकते ये बता रहा है, लेकिन छोड़ दो उन सब चीज़ों को। हमारा अभी मोटिव है website बनाना और सबसे आसान तरीका हमारे लिए at this point C D N है, नोड वगैरह इंस्टॉल नहीं करवाना चाहता आप लोगों को मैं। तो यहाँ पर मेरे पास एक फोल्डर खुला हुआ है, मैं यहाँ पर इसको वी एस कोड में खोलूँगा। आप लोग राइट क्लिक करके ओपन विद कोड पे क्लिक करना, ये आपका फोल्डर जो है वो खुल जाएगा। ओपन विद कोड पे क्लिक करके यहाँ पर आपको मिल जाएगी ये स्क्रीन देखकर आप लोग यहाँ पर index dot H T M L एक फ़ाइल बना लेना, ठीक है। एक फ़ाइल बनाने के बाद आप लोगों को कुछ इस तरह से लिखना है, एमेट एब्रीविएशन आपको ये इस तरह से सजेस्ट करेगा, वरना ये भी कॉपी पेस्ट कर लेना कहीं से। ये एच टी एम एल की बॉयलर प्लेट है, कोई नई चीज़ नहीं है। अब यहाँ पर मैंने कंट्रोल एंटर मारा, नीचे आ गया मैं, इसको कॉपी कर लूँगा सीधे पूरे को, जो लिखा हुआ है इसको पूरा कॉपी कर लूँगा। और ये कॉपी करने के बाद क्या होगा, मेरे पास TailwindCSS आ जाएगी। पेस्ट किया मैंने इसको, TailwindCSS मेरे पास आ चुकी है। अब अब यहाँ पर मैं TailwindCSS यहाँ पर अपने कंपोनेंट्स बना सकता हूँ, यहाँ पर लिख सकता हूँ जो मन चाहे, लेकिन मैं करूँगा क्या, ज़्यादा मैं यहाँ पर इन सब चीज़ों को नहीं मैं देखूंगा। अगर आप लोग चाहो तो कंपोनेंट्स पे जाकर, इनके पास बहुत सारे कंपोनेंट्स हैं, उनको यूज़ कर सकते हो, जैसे कि alerts, buttons, cards, forms, grids, navigation. बहुत बढ़िया है ये भी, इसको आप एक्सप्लोर कर सकते हो। लेकिन मैं आपको बताऊंगा टेक्निक वो जिससे बन जाए पाँच मिनट के अंदर website. और आप इंटरनेट पर सर्च मारो टेल ब्लॉक्स, ठीक है, टेल ब्लॉक्स सर्च मारो, और ये बहुत ही कमाल की चीज़ है, मुझे बहुत अच्छी लगी। अगर आप लोग यहाँ पर टेल ब्लॉक्स पे क्लिक करोगे तो ये website खुल जाएगी, पहला लिंक आएगा ये वाला गिटहब डॉट आई ओ का। और ये इतनी मस्त चीज़ है ना कि सिंपल कॉपी पेस्ट में आपकी website बन जाएगी। तो सबसे पहले आप website जब बनाते हो तो क्या चीज़ होती है जो सबसे पहले चाहिए होती है आपको ऊपर। अगर इसी website की बात करूँ मैं तो इसके अंदर सबसे पहली चीज़ क्या है, सबसे ऊपर क्या है, ये है हेडर। आपको हेडर चाहिए होता है, तो इनके पास हेडर की बहुत सारी टेम्पलेट्स हैं। तो देखो यहाँ पर हेडर की टेम्पलेट अगर स्क्रॉल करोगे तो ये देखो हेडर यहाँ पर दिखाई दे रहा है। या तो ये चुन लो, या ये चुन लो, या ये चुन लो, या ये चार इनके पास एग्जाम्पल्स हैं हेडर के। मैं सिंपली इस वाले को चुनते हुए आगे बढ़ूंगा और यहाँ पर व्यू कोड और कॉपी टू क्लिपबोर्ड करके इसको पेस्ट कर दूंगा। यहाँ पर पेस्ट करके मेरे पास हेडर अब आ चुका है। राइट क्लिक करके ओपन विद लाइव सर्वर करूंगा। By the way live server एक एक्सटेंशन है जो कि आप डाउनलोड कर सकते हो वी एस कोड के यहाँ एक्सटेंशन पे, और यहाँ पर लाइव सर्वर लिखकर इसको इंस्टॉल करें और राइट क्लिक करके ओपन विद लाइव सर्वर करोगे तो ये website जो भी बनाई है वो आपकी लाइव सर्वर में खुल जाएगी। जैसे कि देख सकते हो आप लोग, मेरी ये website खुल चुकी है। मान लो मुझे बनानी है एक जिम की website, I am just taking an example. मान लो मुझे एक हैरी फिटनेस करके एक website बनानी है जो कि मेरे जिम की लिस्टिंग को यहाँ पर दिखा रहा है। तो देखो मैंने यहाँ पर टाइटल चेंज किया तो यहाँ भी टाइटल चेंज हो गया। अब ये एम ए डी डी ई जहाँ पर लिखा हुआ है वहाँ पर मैं लिख दूंगा एच फिटनेस, ठीक है। मान लो मैं यहाँ पर एच फिटनेस लिखता हूँ तो ये देखो लाइव अपडेट हो रहा है, लाइव सर्वर का काम ही है। फिर यहाँ पर first link, second link, third link की जगह मैं लिख दूंगा होम, यहाँ पर मैं लिख दूंगा अबाउट, सिमिलरली नीचे मैं लिख दूंगा सर्विसेज, जो भी लिखना चाहते हो आप लोग यहाँ पर लिख लेना। तो होम, अबाउट, सर्विसेज और उसके बाद मैं यहाँ पर लिख दूंगा कॉन्टैक्ट। तो मैंने यहाँ पर कॉन्टैक्ट लिख दिया और इन सब में आप लोग जो है एच रेफ ऐड कर सकते हो। H ref is equal to, मैंने बाय द वे अपने वी एस कोड में आ, मैंने by the way V S code में अपने दबाया ऑल्ट शिफ्ट और डाउन एरो। आप ऑल्ट दबा के मल्टी कर्सर बना सकते हो वी एस कोड में और एडिटिंग कर सकते हो मल्टीपल कर्सर की मदद से। कहीं पे भी क्लिक करके आप लोग जो है फिर मल्टीपल कर्सर्स को हटा सकते हो। एट दिस पॉइंट हमारी वेबसाइट ऐसी दिख रही है और यहाँ पर बटन की जगह पर मैं लिख दूंगा एनरोल नाउ, तो यहाँ पर आप एनरोल नाउ लिख सकते हो और उसी के साथ साथ इसमें जो एच रेफ है वो डाल सकते हो। तो एनरोल नाउ पे क्लिक करके कहीं पर आप लोग चले जाओगे, किसी पेज पर रीडायरेक्ट हो जाओगे। अब एक बार आपने ये हेडर बना लिया तब आप चाहोगे कि आपकी वेबसाइट में कुछ एक होम पेज हो इस तरह से, वो एक लैंडिंग पेज हो सकता है, यहाँ पे कॉन्टैक्ट इन्फो हो सकती है, डिपेंड करता है आपकी वेबसाइट पर। लेकिन मैं क्या करूँगा कि ये मैं सिंपली कॉपी करूँगा और इसको यहाँ पर पेस्ट कर दूंगा, ठीक है। एक सेक्शन मैंने बना लिया और यहाँ पर मेरी ये वेबसाइट में यहाँ पर इमेज आ गई है। अब मैं सोर्स अनस्प्लैश में जाऊँगा। By the way source Unsplash जो है वो यहाँ पर अनस्प्लैश एक वेबसाइट है जो कि क्या करती है, आप लोगों को बताती है कि किस तरह से आप लोग जो इमेज हैं किसी भी तरह के वो डाउनलोड कर सकते हैं। कोई भी इमेज आप डाउनलोड कर सकते हैं। आई थिंक मैं थोड़ा फास्ट जा रहा हूँ, मैं जस्ट पाँच मिनट के अंदर बनाने की कोशिश कर रहा हूँ, बट सिंस मैं आप लोगों को बता रहा हूँ मैं थोड़ा स्लो डाउन करके चीज़ों को समझाता हूँ और आप लोगों को बताता हूँ। भले ही पाँच के सात मिनट लग जाए वीडियो में, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन एक बार आपको आ जाएगा, मैं गारंटी दे सकता हूँ, साइन करके दे सकता हूँ पेपर पे आपको कि पाँच मिनट के अंदर बनेगी वेबसाइट, अगर आप लोगों को ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गए तो ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट बस समझना है, किस वेबसाइट पे जाना है, कहाँ से कॉपी करना है, ये सब आ गया एक बार तो पाँच मिनट के अंदर ही बनेगी। लेकिन चीज़ें मुझे आप लोगों को समझाने के लिए थोड़ा टाइम चाहिए होगा। अब देखो यहाँ पर ये जो इमेज है, आप लोग इसको आ, नीचे यहाँ से सर्च टर्म के हिसाब से इमेज को ले सकते हो। जैसे कि 500 बाय 500 की मान लो मुझे इमेज चाहिए, अब ये 720 बाय 600 की इमेज है, तो मैं अगर एक नई टैब खोल के 720 कॉमा छः सौ लिख दूँ, यहाँ पर मैं लिखूँगा 720 और एक्स लिख दूंगा और 600 लिख दूंगा, 720 बाय 600 की इमेज मुझे चाहिए तो यहाँ पर मिल जाएगी नेचर और वाटर की। यहाँ पर ये कह रहा है कि we couldn't find this photo, लगता है मैंने यहाँ पर एक्स को कैपिटल बना दिया, मुझे स्मॉल बनाना चाहिए था तो मैंने एक्स को कैपिटल बना दिया गलती से, अब मिल जानी चाहिए फ़ोटो। तो यहाँ पर देखो एक इमेज यहाँ पर मुझे मिल गई है। तो मैं S R C is equal to ये डमी इमेज में नहीं जाऊँगा, मैं यहाँ पर इस तरह से 720 बाय 600 की कोडिंग, इनफैक्ट फिटनेस की लेते हैं ना इमेज, जब फिटनेस की वेबसाइट बना रहे हैं तो यहाँ पर फिटनेस और जिम मैंने लिख दिया है और यहाँ पर मुझे ये इमेज जो है वो मिल जाएगी। अनस्प्लैश एक कमाल की एपीआई है। अभी कहना we couldn't find that photo क्योंकि मैंने वापस से यहाँ पर कैपिटल एक्स लिख दिया है, स्मॉल एक्स मुझे लिखना चाहिए। मैं थोड़ा स्लो जा रहा हूँ, थोड़ा थोड़ा टाइम अगर ज़्यादा भी लग जाता है video में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। और ये जो इमेज है ये हर बार रिफ्रेश होती है, तो मैं इसको रिलोड करूँ अगर तो एक नई इमेज यहाँ पर आ जाएगी। और यहाँ पर आप लोग जो है मन चाहे अपने मन का ये लिख सकते हैं, let's get ready to be fit, इस टाइप से कुछ लिख सकते हैं। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ let's get ready, let's get ready to be fit और लेट्स हिट द जिम, ठीक है। मैंने यहाँ पर ये लिख दिया और let's get ready to be fit और लेट्स हिट द जिम, ये website यहाँ पर बन गई है। अब अच्छी बात यहाँ पर ये है कमाल की कि ये website जो है वो एकदम रिस्पॉन्सिव है यार। देखो, देख रहे हो आप लोग, रिस्पॉन्सिव है, फ़ोन में ऐसे खुलेगी। तो देखो कितनी मज़ेदार website बन गई इतने कम टाइम में, और इतना बन गया है तो नीचे का भी अब आप लोग समझ ही गए होगे हम लोग कैसे बनाएंगे, तो बना के दिखाई देता हूँ आप लोगों को। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, ये जो कंपोनेंट्स हैं बहुत सारे, इसको मैं यूज़ कर सकता हूँ। अब जैसे प्राइसिंग अगर आप लोगों को बतानी है अपने जिम की कि भाई कितने रुपए में आप कौन सी मेंबरशिप देते हो, या फिर आपको नंबर्स दिखाने हैं कि भाई हमारे जिम में इतने लोग आते हैं और इस तरह का कुछ चाहिए तो उसको कॉपी पेस्ट आप लोग करके लगा सकते हो। तो मैं सेक्शन के बाद इसको इस तरह से लगा दूंगा। और मैं इस video में आप लोगों को कोई भी कॉन्सेप्ट नहीं सिखा रहा हूँ, टेक्निक सिखा रहा हूँ, और इस तरह की रणनीति बनाई ना आप लोगों ने तो देखो आपको कॉन्सेप्ट तो चाहिए ही चाहिए, नो डाउट, लेकिन अगर इस तरह की रणनीति भी आती है ना आप लोगों को, तो आप लोग एक ऐसे डेवलपर बन जाओगे कि आपका कोई मतलब मुकाबला नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखो ये स्टेप्स अगर चाहिए आपको किस तरह इनरोल करना है तो वो स्टेप आप लगा सकते हो, या एक अच्छी सी इमेज लगा सकते हो। फिर यहाँ पर इस तरह का स्टेप वन स्टेप टू अगर ऐसा चाहिए तो उसको ऐसे आप कर सकते हो। तो कई तरह के कंपोनेंट है। फाइनली आप लोग अगर चाहो कॉन्टैक्ट लगाना तो कॉन्टैक्ट लगा लो। यहाँ पर मैं क्लीन कॉन्टैक्ट पेज को प्रीफर करता हूँ, तो मैं इसलिए यहाँ पर इस पर आके और कॉन्टैक्ट वाला जो लगा के छुट्टी करूँगा इसकी website की, और हमारी website हो गई है रेडी। एक्सेप्ट द फैक्ट कि आप लोगों को ये सारे टेक्स्ट जो डमी है वो चेंज करने पड़ेंगे, और वो तो यार आप लोग कर ही लोगे, उसमें कोई ऐसी बात नहीं है। और अगर मल्टीपल पेजेस बनाने हैं आपको या लोगो चेंज करना है वो सब भी आप लोग कर ही लोगे। ये जो यहाँ पर आप लोग को दिख रहा है ये सब आप लोग अपने मनपसंद का लगा सकते हो, बटन का कलर वगैरह TailwindCSS से चेंज कर सकते हो अगर आप लोग एक डेवलपर हो। लेकिन अगर आपको रिक्वायरमेंट आ जाती है कि आपको रातों रात बना के देनी है website, और रातों रात क्या रातों रात बन भी जाएगी website और आप लोग सो भी लोगे पूरी नींद, इतनी आसानी से ये website बनती है। तो I think मैंने अंडर फाइव मिनट ये website बना दी है, बहुत ही आराम से अच्छी website बना दी है। आराम से हम लोग इसको चेंज कर सकते हैं, इसमें जो ये सारा कंटेंट है। अब यहाँ पर आप एच आर से इसको बड़ा भी कर सकते हो, यहाँ पर एक बड़ी सी लाइन भी लगा सकते हो। तो अगर मैं हर सेक्शन के बाद एक एच आर लगा दूँ यहाँ पर कुछ इस तरह से, एच आर लगा दूँ तो एक लाइन आ जाएगी यहाँ पर। देखो ये सेपरेटर आ गया एक, तो एक सेपरेटर अगर मैं लगा दूँ थोड़ा अच्छा रहेगा सेक्शन टू सेक्शन। तो ये आप अपनी एच टी एम एल स्किल के हिसाब से लगा लो अगर आप लोगों को लगता है कि भाई अब देखो क्लियर पता चल रहा है कि ये एक सेक्शन है और ये एक सेक्शन है, ठीक है। इनको कलर देना है सेक्शंस को तो वो भी दे सकते हो आप। तो मतलब पॉसिबिलिटीज़ एंडलेस हैं, लेकिन ये video मैंने बनाया इसलिए ताकि आप लोगों को इस तरह की रणनीतियाँ पता चलें और इस तरह की चीज़ें आप खोजोगे तो आपको और मिलेंगी। जैसे कि TailwindCSS और टेल ब्लॉक्स का कॉम्बिनेशन है, कमाल का कॉम्बिनेशन है। इतने कम टाइम में website बनेगी। अगर मुझे कोई चैलेंज करता है ना कि भाई website बनाना है दो मिनट में या तीन मिनट में, और बता रहा हूँ हाथ तेज़ चले तो एक मिनट के अंदर भी बनेगी website. बता रहा हूँ अगर मतलब अगर मैंने अपने कान में रुई डाल के और सारे डिस्ट्रैक्शन हटा के कीबोर्ड को अपने हाथ में लेके अपनी टाइपिंग स्पीड और अपनी जो कोड करने की स्पीड है और अपनी कंसंट्रेशन स्पीड मॉनिटर में देख के सब कुछ भूल के कोडिंग करने बैठ गया तो एक मिनट के अंदर या दो मिनट के अंदर भी website तैयार हो जाएगी। लेकिन ये पर्सन टू पर्सन डिपेंड करता है। अगर आप लोग एक बिगिनर हैं तो मैं ज़्यादा रिकमेंड नहीं करूँगा कि सिर्फ यही सीख लो। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ये सीख लो और डिच कर दो और मैंने ये जो कोर्स बनाया बेकार है, ऐसा कुछ नहीं कह रहा हूँ मैं। ये सब चीज़ें भी आनी चाहिए, इन सब ये सब चीज़ें तो वक्ती चीज़ है, ठीक है। शायद आप लोग इसमें JavaScript ना लगा पाओ, जो लोग बताते हैं आप लोगों को इसके बारे में कि यार सिर्फ ये सीख लो हो जाएगा काम, ऐसा नहीं है। कई चीज़ें इसमें मिसिंग है, इसमें बैकएंड मिसिंग है। सबमिट करोगे कहाँ जाएगा फॉर्म का डेटा, उसके लिए तो आपको बैकएंड चाहिए ना। फिर कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ेगी जब आपको वीडियो कॉलिंग ऐप बनानी है, चैटिंग ऐप बनानी है, तो कोई टेलविंड से थोड़ा ना बन जाएगी बैठे बैठे। तो मैं सिर्फ आपको प्रोटोटाइप इस तरह के क्विकली अगर आप लोगों को डिज़ाइंस बनाने, जैसे कि मेरे केस में आई रिक्वायरमेंट मेरे पास, मुझे करना क्या था कि अपने क्लाइंट को डिलीवर करना था कुछ, इमीडिएटली चाहिए था उसको, और वो कह रहा था यार पैसे ले लो, जितनी भी जेबों में मेरे जितने भी पैसे हैं सब ले लो, लेकिन प्लीज़ यार एक website दे दो, जल्दी से जल्दी दे दो। तो उन केसेस में इस तरह की सिचुएशंस में आप लोग इसको यूज़ कर सकते हो। और इस तरह की ये सिर्फ टेलविंड पे ही लागू नहीं होता है, ये सिर्फ website डेवलपमेंट में लागू नहीं होता है, ये आप लोग अलग-अलग डोमेन में भी कर सकते हो, डिपेंड करता है। तो इस तरह की चीज़ें भी बस मैं आप लोगों को बताना चाहता था, इंपॉर्टेंट है। और website लग रही है धमाकेदार, टेल ब्लॉक्स को एक्सप्लोर करना। मैं चाहता हूँ कि आप लोग टेल ब्लॉक्स के जो कंपोनेंट्स हैं इनको देखो, और मैं आपको गारंटी दे सकता हूँ कि जो भी प्रोटोटाइप, जो भी सेक्शन आप बनाना चाहते हो वो आपको ऑलरेडी यहाँ पर मिल जाएगा। इस तरह की ब्लॉग की कैटेगरी हो, चाहे वो ब्लॉग पोस्ट हो, इस तरह के किसने लिखे हैं, लर्न मोर, ये वो, चाहे फिर वो कॉन्टैक्ट पेज हो, चाहे वो कॉन्टेंट हो, कई चीज़ें देखो यहाँ पर हैं, इनको आप एक्सप्लोर कर सकते हो। फिर यहाँ पर देखो आप लोग सी टी ए है, कॉल टू एक्शन, कई चीज़ें इसमें दी हुई हैं इन्होंने कि जैसे अगर कोई ऐप इंस्टॉल करवाना चाह रहा है अपनी, और भी कई चीज़ें हैं यहाँ पर। फिर ई कॉमर्स स्टोर बना रहे हो तो देखो यहाँ पर ये भी है, इमेज लगा लो, कितने की क्या चीज़ है, बाय नाउ बटन लगा लो। तो पॉसिबिलिटीज़ आर एंडलेस. क्विकली बनाना है कुछ आपको, बिल्कुल इसको यूज़ कर सकते हो, ठीक है। और बहुत ही कमाल की चीज़ है ये।
कम से कम टाइम में आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा करके देती है। और ये कंपोनेंट देखो, जो भी सोच रहे होगे आप वो आपको यहाँ पर मिल जाएगा। लेकिन विद दैट सेड मैं एक और चीज़ आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि वेब डेवलपमेंट अपने आप में एक अलग चीज़ है और कॉपी पेस्ट वेब डेवलपमेंट का रिप्लेसमेंट नहीं है और ना कभी होगा। एटलीस्ट कमिंग डेज में तो कभी नहीं होगा, कमिंग ईयर्स में नहीं होगा। कल कुछ और बन जाता था मुझे नहीं पता, सौ दो सौ पाँच सौ साल के बाद, लेकिन अभी कमिंग ईयर्स में आपको कोडिंग सीखनी है, आपको अपनी जावास्क्रिप्ट स्किल्स पर, अपनी हर तरह की स्किल्स पर, सी एस एस हो, एच टी एम एल हो, उन पे काम करना है। अब देखो फुटर वगैरह भी बड़े अच्छे अच्छे इन्होंने यहाँ पर दिए हुए हैं, तो फुटर भी आप लोग चाहो तो लगा सकते हो। एक सिंपली कॉपी करके आराम से एक फुटर लगेगा, तो मैं व्यू कोड करके कॉपी टू क्लिपबोर्ड करके सिर्फ यहाँ पर एंड में अपने पेस्ट कर लूँ, उतना काफ़ी है, मेरा फुटर जो है बन जाएगा, कोई टेंशन की बात नहीं है। और ये देखो मेरा फुटर ऐड हो गया यहाँ पर। चाहूँ मैं तो ये हटा भी सकता हूँ, ये कैटेगरीज वाली चीज़ है। अब इतना हटाने के लिए तो आपको बस इतनी सी एस एस जावास्क्रिप्ट आनी चाहिए कि आप लोग बस ये पहचान लो कि ये जो div class is equal to flex flex wrap है, इसके अंदर है ये सब। तो ये आप करोगे तो सिर्फ आपको इतना मिल गया, नीचे जो मेडल वाला ये है तो इतना चाहिए फुटर, तो आप इतना भी लगा सकते हो। तो ये सारी चीज़ें आपके ऊपर डिपेंड करती हैं। लेकिन बात मेरी कहने की ये है कि ये चीज़ सिर्फ आपको जल्दी से प्रोटोटाइप्स बनाने में मदद करेंगी, ना कि आप लोग जो है वेब डेवलपमेंट का रिप्लेसमेंट अगर इसको समझ रहे हैं तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। तो इसलिए मैं चाहूँगा कि अगर आप लोगों ने मेरा ये वेब डेवलपमेंट का कोर्स एक्सेस नहीं किया तो उसको एक्सेस करो। फ्री कोर्स है यूट्यूब पे, with source code with explanation, जो जो चीज़ें हैं डिस्क्रिप्शन में फाइल्स वगैरह सब मैंने दे रखी हैं टाइम टू टाइम, आप लोगों को सब कुछ मिल जाएगा। यहाँ पर मैंने प्रोजेक्ट्स बना रखे हैं बहुत अच्छे अच्छे। एट दी एंड मैंने एक पूरी कंप्लीट रिस्पॉन्सिव वेबसाइट बना के दिखाई है, चैट ऐप बना के दिखाई है यूजिंग जो भी हमने कॉन्सेप्ट्स यहाँ पर सीखे हैं, और गिटहब पे किस तरह से पोस्ट करनी है वेबसाइट, सब कुछ यहाँ पर मैंने बता रखा है। होस्टिंग वगैरह कोई चीज़ स्किप नहीं करी है, मतलब कोई ऐसा है कि विद नो स्टेप स्किप जिसे कहते हैं, टाइम लग जाए लेकिन आप ये नहीं कह सकते कि यार इस कोर्स में ये चीज़ नहीं है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, तो वो मैंने लेके बनाया है इस कोर्स को। तो आई होप कि आप लोग उसको एक्सेस करेंगे, बुकमार्क करेंगे और यहाँ क्लिक करके सेव भी करेंगे। आप लोगों को डेफिनेटली फ़ायदा होगा, ये मैं आप लोगों को बता सकता हूँ गारंटी के साथ, अगर आपने पूरा कोर्स देख लिया तो। सो, अगर आप लोगों को ये आइडिया पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना यार। और अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.